Hello friends, welcome back to the channel. और देखिए लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग उसको कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो मैंने आपको दो मेथड बताए थे, एवरेज मेथड और प्रोडक्ट मेथड, ठीक है। एवरेज मेथड मैं अपने आपको डिटेल में बता दिया था कि क्या फॉर्मूला रहेगा और किस तरह से एवरेज मेथड के अंदर हमें जो एवरेज पीरियड है उसको निकालना पड़ता है। मेन एवरेज पीरियड का ही पंगा रहता है। और उसके लिए मैंने आपको एक टेबल भी बताई थी, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो पहले उस वीडियो को आप देखिए और फिर उसके बाद आज जो हम क्वेश्चन सोल्व करेंगे, ठीक है, आज इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग उसको हम कैलकुलेट करेंगे। तो अगर आपको वो टेबल पता है या इससे पहले जो वीडियो मैंने बनाई थी लास्ट वीडियो, अगर आपने उसको देखा तो आप इजीली आज जो हम क्वेश्चन सोल्व करेंगे आप कर पाओगे, ठीक है। और इसी के साथ ही प्रोडक्ट मेथड है उसको हम फिर नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो देखिए चलिए फिर हम अभी शुरू करते हैं अपना जो क्वेश्चन है उसको मैं सोल्व कराऊंगी। थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि जो मैंने अभी अभी बताया जो एवरेज मेथड है इसके थ्रू हम क्या करते हैं, जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है उसको कैलकुलेट करते हैं। एवरेज मेथड के लिए आपकी जो कंडीशन है, तीन कंडीशन मैंने आपको बताई थी। तीन कंडीशन कौन कौन सी थी? जो फर्स्ट कंडीशन थी, फर्स्ट कंडीशन थी आपकी कि जो अमाउंट है जो आप ड्राइंग करोगे, ठीक है, तो ड्राइंग का जो अमाउंट रहेगा वो आपका सेम रहेगा। ऐसा नहीं है कि भाई आपने पहले महीने में एक हज़ार ड्राइंग कर ली, दूसरे महीने में आपने चार हज़ार कर ली, तीसरे में पाँच हज़ार ड्राइंग कर ली आपने, ऐसा नहीं रहेगा। आपका जो अमाउंट है सेम रहेगा। अगर आपने पहले महीने में एक हज़ार ड्राइंग किया है तो अगले महीने में भी आप एक हज़ार करोगे, उससे अगले में भी, ठीक है। तो पूरे बारह के बारह महीने आप एक एक हर महीने एक एक हज़ार निकालते जाओगे। सेकेंड कंडीशन मैंने आपको बताई थी कि जो आपका टाइम रहेगा ड्राइंग करने का वो सेम रहेगा। सेम कैसे? जैसे आपने अगर शुरू में जैसे एक जनवरी को आपने ड्राइंग किया है तो नेक्स्ट मंथ आप एक फरवरी को ड्राइंग करोगे, फिर आप एक मार्च को करोगे, एक अप्रैल को करोगे, तो ऐसे ही आपका एक एक तारीख को आपका निकलेगी ड्राइंग, आप निकालोगे, ड्राइंग करोगे, ठीक है। ऐसा नहीं करोगे कि भी आज तो आपने एक जनवरी को निकाल दी, अगले महीने आपने पंद्रह फरवरी को निकाल दी, मार्च में आपने जाके इकतीस मार्च को ड्राइंग कर दी, ठीक है। तो उस केस में आपका फिर एवरेज मेथड नहीं लगेगा। तो एवरेज मेथड के लिए मैंने क्या बताया, आपका अमाउंट सेम रहेगा, जो टाइम रहेगा वह सेम रहेगा भी, जिस टाइम पे आपने जो फर्स्ट ड्राइंग की है आगे भी उसी टाइम पे आप ड्राइंग करोगे। और जो थर्ड कंडीशन है, थर्ड कंडीशन आपकी क्या है कि भाई जो आपने ड्राइंग किया है, जो गैप है ना, गैप नहीं आना चाहिए, रेगुलर आपको ड्राइंग करनी है। ऐसा नहीं है कि भाई आपने जनवरी में एक जनवरी को आपने एक हज़ार रुपये निकाल लिए, फिर आपने फरवरी में नहीं निकाले, फिर आपने एक मार्च को निकाल लिए एक हज़ार रुपये, फिर आपने आगे जाके अप्रैल मई में नहीं निकाले, फिर आपने जून में निकाल लिए, ऐसा आपको नहीं करना। आपको लगातार ही ड्राइंग करनी है। आपने जनवरी में भी की है, फरवरी में भी की है, मार्च में, अप्रैल में, इस तरह से आपका चलता रहेगा। तो बेसिकली ये तीन कंडीशन है। अगर ये तीन कंडीशन है तो आपका वहाँ पे एवरेज मेथड आएगा, ठीक है। तो देखिए वैसे आप अगर हम कॉम्पिटेटिव एग्जाम की बात करते हैं तो वहाँ से एमसीक्यू के फॉर्म में तो ऐसा कुछ नहीं बोलेंगे कि भी एवरेज मेथड से इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकालिए या फिर प्रोडक्ट मेथड से, वहाँ पे आप कोई भी मेथड लगा सकते हो, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि एवरेज मेथड के लिए क्या कंडीशन है, प्रोडक्ट के लिए क्या है, एवरेज मेथड का फॉर्मूला क्या है, क्योंकि आपसे एमसीक्यू में ये पूछ सकते हैं, तीन कंडीशन दे देंगे, बोल देंगे कि भाई अगर ये ये कंडीशन गिवन है तो फिर बताइए आप एवरेज मेथड लगेगा या प्रोडक्ट लगेगा, ठीक है। तो आपको नॉलेज होनी चाहिए, पता होना चाहिए। तो देखिए आज की इस वीडियो में क्वेश्चन, एक क्वेश्चन हम सोल्व करेंगे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। तो ध्यान से थोड़ा सुनिएगा, बोर्ड थोड़ा छोटा है इसलिए मैंने यहाँ पे क्वेश्चन नहीं लिखा, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे क्वेश्चन लिखती तो फिर पूरा क्वेश्चन नहीं आता।
मेन मेन मैं यहाँ पे लिख दूंगी, लेकिन आप ध्यान से सुनना। देखिए Hari and Ravi are partners in a firm, दो पार्टनर है, यहाँ पे मैं थोड़ा सा लिख देती हूँ, आपको आइडिया हो जाएगा क्वेश्चन की लैंग्वेज का कि भाई दो पार्टनर है, हरी है और रवि है, ठीक है। इन्होंने क्या किया, they withdraw rupees six thousand and eight thousand respectively from the firm at the end of each month. ये आपको ध्यान में रखना। ये क्या करते हैं, हरी निकालता है छः हज़ार रुपये हर महीने, ठीक है, और जो रवि है ये निकालता है आठ हज़ार रुपये हर महीना, मतलब कि ड्राइंग करते हैं ये। और कब करते हैं, at the end of each month, at the end of each month. तो देखिए यहाँ से ही आपको आइडिया हो गया कि भाई अगर क्वेश्चन में ऐसे given at the end of each month है, इन द बिगनिंग है, या फिर आपका मिड है। अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखा तो उसमें मैंने आपको पूरा डिटेल में बताया था कि आपको क्वेश्चन की लैंग्वेज से ही समझ में आ जाएगा कि भाई आपको जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है वो कैसे निकालना है, एवरेज मेथड से निकालना है या फिर प्रोडक्ट मेथड से। तो जैसे इसी लैंग्वेज से हमें पता चल गया भाई at the end of each month given है तो यहाँ पे हमारा कौन सा मेथड लगेगा, एवरेज मेथड लगेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या, दो पार्टनर है, हरी रवि, छः हज़ार हरी निकालता है हर साल, हर महीने निकालता है, और कब निकालता है, at the end of month, ठीक है। जैसे जनवरी के महीने के लास्ट में इकतीस जनवरी को निकाल ली उसने छः हज़ार रवि ने, फिर आगे जाके फरवरी में अट्ठाईस फरवरी को छः हज़ार निकालेगा, फिर आगे जाके मार्च में इकतीस मार्च को निकालेगा। ऐसे ही रवि करता है, वो कितने निकालता है, आठ हज़ार पर मंथ है ये, ठीक है। उसके बाद the interest charge at rate fourteen percent per annum on their drawing. तो यहाँ पे जो इंटरेस्ट की रेट गिवन है, ठीक है, इंटरेस्ट की जो रेट गिवन है वो क्या है, फोर्टीन परसेंट है पर एनम, ठीक है। उसके बाद है the books of the firm are closed on thirty first December को जो बुक्स है वो क्लोज की जाती है फर्म की। Calculate the interest on drawing, आपको क्या करना है, जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है वह आपको कैलकुलेट करना है। तो मैंने आपको क्या बताया था कि जो आपका एवरेज, अ, अगर एवरेज मेथड से हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग करते हैं तो हमारा फॉर्मूला क्या रहेगा इंटरेस्ट निकालने का। तो हमारा फॉर्मूला क्या था, एनुअल ड्राइंग हम लेंगे, भी पूरे साल की ड्राइंग लेंगे हम कि पूरे साल उसने कितनी ड्राइंग की है। उसके बाद जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन होगा वह रहेगा हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट, और उसके बाद हम क्या लेते हैं, एवरेज पीरियड, जो भी एवरेज पीरियड, और इसको डिवाइड करते हैं बाय ट्वेल्व, ठीक है। और रेट ऑफ इंटरेस्ट हम डिवाइड करते हैं बाय हंड्रेड से। तो ये मैंने आपको बताया था, यहाँ पे जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट है इसको डिवाइड कर देंगे हंड्रेड से। तो यहाँ पे आप एनुअल ड्राइंग ईजिली निकाल लोगे कि भाई जैसे हरी का अगर मैं यहाँ पे निकालती हूँ, एक महीने में उसने छः हज़ार की ड्राइंग की है, तो एनुअल ड्राइंग पूरे साल उसने कितनी की, तो हम ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करके निकाल लेंगे। रेट ऑफ इंटरेस्ट भी हमारी गिवन है, लेकिन एवरेज पीरियड हम कितना लेंगे, ठीक है। तो मैंने बिल्कुल इजी वे में आपको बताया था, अगर हमारा गिवन है at the end of each month, ठीक है, एंड की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे जो एवरेज पीरियड रहता है वो रहता है फाइव पॉइंट फाइव। टेबल लर्न करना मैंने बता रखा है, उस वीडियो को जरूर जरूर देखना, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो, ठीक है। तो हमारा जो एवरेज पीरियड रहेगा ये रहेगा फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है। अब, अब आपको करना क्या, अब आपको सारी की सारी वैल्यू पता है तो आप पुट कर दोगे जो भी फॉर्मूला गिवन है, आपका आंसर इजीली निकल के आ जाएगा। तो सबसे पहले हम निकालते हैं इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, किसका निकालते हैं हम, हरी का निकाल लेते हैं, ठीक है। अगर हम हरी की बात करते हैं तो उसका इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कितना निकलेगा, तो एनुअल ड्राइंग उसकी क्या रहेगी हरी की। हरी की अगर मैं एनुअल ड्राइंग निकालती हूँ, हर महीने उसने छः हज़ार की, तो बारह महीने की कितनी होगी, तो एनुअल ड्राइंग ये होगी, ठीक है। यहाँ पे मल्टीप्लाई करो तो मल्टीप्लाई कर लो, वैसे मल्टीप्लाई करने का फ़ायदा नहीं है क्योंकि बाद में काटना पीटना है हमें, ठीक है। तो ये, ये तो होगी हमारी क्या एनुअल ड्राइंग छः हज़ार मल्टीप्लाई बाय बारह, ठीक है। उसके बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी गिवन है, चौदह परसेंट, तो कैसे लेना, चौदह बटे सौ। एवरेज पीरियड मैंने आपको बता दिया, एट the end given है तो हमारा एवरेज पीरियड रहेगा फाइव पॉइंट फाइव और डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, ठीक है। तो यहाँ से इसको सोल्व कर लो, ये दो जीरो से दो जीरो गई और यहाँ पे इसको हम हटाएंगे तो टेन आएगा और टेन को यहाँ से फिर हम कर देंगे, ठीक है। अब इसको आगे कर लो आप डिवाइड, बारह से बारह गया। अब आपको क्या करना, अब इनकी मल्टीप्लाई करनी है। मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा, आप करके देख लेना। मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पे जो ड्राइंग आएगी ना, ये आ जाएगी आपका फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी, इसको सोल्व कर लेना। तो ये आपका निकल के आ गया कि बी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग आपकी कितनी है, फोर थाउजेंड सिक्स, ठीक है। यहाँ पे छः गुना चौदह और गुना पचपन हो जाएगा आपका, इसकी मल्टीप्लाई कर लेना। इसी तरह से फिर इन्होंने बोला रवि, अब रवि का निकाल देंगे हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, तो रवि का भी सेम एनुअल ड्राइंग लेंगे हम। एनुअल ड्राइंग कितनी आएगी, रवि ने कितनी ड्राइंग की है, आठ हज़ार हर महीने, तो एनुअल ड्राइंग कितनी होगी, आठ हज़ार एक महीने की, तो बारह महीने के लिए हम बारह से मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई बाय रेट हमारी क्या है, फोर्टीन परसेंट है, तो fourteen by hundred. Average period क्या है, एट the end given है, तो हमें कितना लेना है, फाइव पॉइंट फाइव और डिवाइडेड बाय ट्वेल्व। तो यहाँ भी सेम हमारा ये पॉइंट हटाने के लिए यहाँ पे दस लग गए हमारे, ठीक है। दो जीरो से दो जीरो गई, एक जीरो से एक जीरो गई और ये बारह से बारह गया। अब ये बचा हमारा eight multiply by fourteen multiply by fifty five. अब इसको हम सोल्व करेंगे तो हमारा आंसर आएगा छः हज़ार एक सौ साठ रुपये। तो यहाँ पे जो रवि है उसकी जो ड्राइंग निकल के आएगी छः हज़ार एक सौ साठ, तो और हरी की निकल के आई हमारी चार हज़ार छः सौ बीस। तो ये था एक क्वेश्चन जो कि आपका एवरेज मेथड पे। ऐसे ही अगर यहाँ पे एट the end देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन की लैंग्वेज चेंज होगी ना, सिर्फ यही चेंज होगी कि भी उसने ड्राइंग है वो कब किया है, एंड में की है, बिगिनिंग में की है या फिर मिड में की है। अब जैसे इस क्वेश्चन में एंड में था तो हमने फाइव पॉइंट फाइव ले लिया। अगर मैं सेम क्वेश्चन लेती और यहाँ पे एट the end की बजाय बोल देती कि भाई उन्होंने जो ड्राइंग की है ना बिगिनिंग में की है, तो बिगिनिंग में अगर हम करते तो बिगिनिंग के केस में अब हमारा जो एवरेज पीरियड चेंज होता है, बस अब एवरेज पीरियड हमारा कितना हो जाता है six point five. Six point five कैसे हुआ मैं आपको बता चुकी हूँ लास्ट वीडियो में, टेबल आप देख लेना, ठीक है। ऐसे ही अगर यहाँ पे बिगिनिंग के बजाय बोल देते कि उन्होंने जो ड्राइंग की है हरी और रवि ने वो की है मिड, मिड में, ठीक है, जो मंथ है उसके मिड में की है। अगर मिड गिवन होता है इन the mid, तो अब हमारा एवरेज पीरियड कितना आ जाता है छः। बस ये ये चेंज होता है और सारा हमारा सेम रहता है। यहाँ पे फाइव पॉइंट फाइव की जगह अगर बिगिनिंग है तो सिक्स पॉइंट फाइव आ जाता, अगर मिड गिवन है तो फिर सिक्स आ जाएगा। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं गिवन है तो ये ट्वेल्व मंथ के लिए गिवन है। क्वेश्चन आपका कैसे चेंज हो सकता है कि आपको नाइन मंथ के लिए बोल दें, फिर नाइन मंथ के केस में भी आपका जो एवरेज पीरियड है वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। आपसे बोल सकते हैं क्वार्टरली आपसे बोल सकते हैं, तो उस तरह से सिर्फ आपका जो एवरेज पीरियड है वह आपका चेंज होगा और आपका क्वेश्चन सेम रहेगा। और अगर आपको एवरेज पीरियड निकालना आता है तो फिर आपसे कैसा ही कितना ही घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ ले, आप इजीली उसको करोगे, ठीक है। तो ये था आज की वीडियो में एवरेज मेथड के थ्रू मैंने आपको एक क्वेश्चन सोल्व करके दिखा दिया है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको प्रोडक्ट मेथड बताऊंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे चैनल पर कॉमर्स से रिलेटेड वीडियो आपको इसी तरह से मिलती रहेगी। अभी हम HTET का सिलेबस कंप्लीट कर रहे हैं, फिर बाद में हमारा जो भी डीएसएसबी की वैकेंसी आने वाली है, केवीएस की भी अब आने ही वाली है। केवीएस का तो आपको पता भी चल गया होगा कि बस रिलीज होने वाली है केवीएस की भी। तो सभी, अ, जो भी, अ, वैकेंसी आएगी उसके अकॉर्डिंग हमारे चैनल पर आपको कॉमर्स की प्रिपरेशन हम कराएंगे। तो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में प्रोडक्ट मेथड के साथ। Thank you.